So, कैसे हैं आप सब यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे SLABUS को लेकर for Undergraduate Interns Test for SCOST कश्मीर SCOST यानि कि शेरे कश्मीर University of Agriculture and Science and Technology ठीक है तो क्या SLABUS रहता है Undergraduate प्रोग्राम में अगर आप admission लेना चाहते हैं इस तरह से आप क्या आपको पढ़ना है ठीक है तो वही यहाँ पर बात करेंगे Interest Test की बात करें तो यहाँ पर आपको जो Quotient Paper मिलता है Multiple Choice Quotions होते हैं 45 Quotions होते हैं Physics से Quotient No.1 to 45 उसके बाद Chemistry से 46 Quotient No.1 से लेकर 90 Quotient No.1 उसका Biology होते है 91 Quotient से लेकर 135 and Mathematics 136 से लेकर 180 तर ठीक है यह रहता है Quotient का pattern and यहाँ पर आपको जो Time मिलता है वो भी यहाँ पर 5 गंटे मिलते हैं आपको 135 Minutes ठीक है Fast Team 1 & 2 and 3 Horse टोटल अगर आप सभी subjects को पूरा पेपर attempt करना चाहते है Mathematics, Chemistry, Physics, Bio तो आपको 3 hours मिलते हैं 3 गंटे मिलते हैं आपको पेपर में ठीक है 180 Minutes मिलते हैं आपको पेपर को attempt करने में तो आपको लग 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 एक कोशन को करने में सिर्फ एक मिनिट मिलता है एक मिनिट में आपको एक कोशन सौल करना होता है अब हम स्लेबस की तरह चलते हैं स्लेबस क्या है जो भी यूजी कोर्सिस हैं उनमें जो कोशन पेपर है वो जो इस तरह से फ्रैम किया जाता है वो बेस्ट ऑन लेटेस्ट स्लेबस अडॉप्ट बाई चमू एंड कश्मीर बोड आफ स्कूल एजुएशन जेके बोस का जो स्लेबस है क्लास 11 और क्लास 12 का क्लास 11 और क्लास 12 का जो लेटेस्ट अडॉप्टिड स्लेबस होता है जेके बोस का आपको वो ही प्रिपर करना है वहीं से जो है वो कोशन पेपर बन गया आता है ठीक है अगर आप नीड की प्रेपरिशन कर रहे हैं या फिर किसी और एक्जाम की तो समझो कि आप इस कॉस्ट की भी तियारी कर रहे हैं ठीक है तो यही 1112 जो क्लासिज है जेकी बोस का यही स्लेबस होता है आपको यही प्रेपर करना है तो स्टुडेंट्स को चानना चाहते थे स्ल के लिए गुडबाए